राइसेन जिले के तहसील सरकिल के तहट साची रोड स्थित धान मेल कौडी मोरी पर धान मेल प्रवंदन की बड़ी लपरवाही सामने आई है दरसल यहां मिल परबंदन द्वारा मेड की ख्षेतर के किसानों के खेत में धान मिल से केमिकल मिला हुआ पानी छोड़ा जा रहा है जिसके चलते किसानों की फसले खराब हो रही है बदा दें कि किसान मिथुन लोधी, मलुख खान मेवाती, गुलाब सिंग लोधी और जमुना परसाद ग्राम मेड की के निवासी है और उनके जमीन धान मिल के आसपास कोडी मोरी पर है वदाय जा रहा है कि धान मिल का केमिकल युक्त गंदा पानी पिछले एक दू दिनों से कुछ मातरा में जादा निकल जान रहा है जो किसानों की सोयाबीन धान के खेतों में भर गया है इससे फसल निश्चित रूप से प्रभावित हो सकती है वहीं जब इस मामले की शिकायत किसानों ने तहसिलदार और पटवारी से की तो तहसिलदार ने आश्वासन देते हुए कहा कि हम जल्द ही जाच कर जिम्मेदार के खिलाफस वैधानिक कारवाई करेंगे लेकिन इन सब तमाम बातों से बेखबर धान मिल प्रभंधन राठी साहिब ने कोई ध्यान नहीं दिया है वहीं किसानों का कहना है कि धान मिल मालिक द्वारा पाने निकासी के ठोस इंतजाम के लिए पुलिया का निर्माण करना मुनासिब नहीं समझा बैरहाल अब देखना यह है कि जिला प्रशासन के आला अफसर किसानों के हित में क्या उचित कदम उठाते हैं राइसेन से नरेंदर राय के रिपोर्ट कोणी मूरी पे धान में ले उन्होंने क्या गंदा पानी छोड़ दिया है जिससे किसानों की खसलें बरबाद हो रही है इस संब्ध में आपके माध्यम से मुझे पहली बार जैंकरी प्राप्त होई है किसी भी क्रशक दोरा अभी तक मेरे समक्षम को शिकायत नहीं की गई है हम इसकी ज्यान करवाएंगे दिवास्त्रम में धान फैक्ट्री वाला प्रागंदा पानी छोड़ते हैं और खसल खराब हो रही है तो जो भी विदी संगत के अर्वाई हो कि जाए हमने पानी के लिए रस्ता बनी दिया और पूर्दी उस जिवागों और इसके बाद में य नहीं कर सकता है उसमामले की सिकायट तैसिला को किये तो मैडम भी दो तीन वे रही है पहले और अभी आए थी महां पहले तो तुम सभी सिकायट की तो कोई सुनमा ही नहीं हो रही है कि मामला जे कि फुलिया बनाई नहीं है नहीं है रोडशाट जो पानी निकल था पूरी बारिसवाला उजने अंदर गरंड बना दिया वो तलाव कच्छी तलाव है वो फूरा पानी खेतों मृस रहा है उसमें केमिकल मिला रहा है फूरी फसल नेश्ट हो रही है यह पूरा